नमस्कार साथियों मैं सीमा गुपता आज फिर आप सभी के बीच आप सभी के मुद्ध को लेके आई हूँ आप सभी की जिग्याताओ को बताने आई हूँ और आज मैं प्रदेश की सरुच्च सनस्था उत्तर प्रदेश सासन से सम्मंदित वो महत्वपूर जानकारिया आप स समिक्षा दिकारी अपने गाउं अथ्वा अपने घर जा सकते हैं तो इस पर आप सभी को उगत कराना है कि बिल्कुल जा सकते हैं और वह मात्त समिक्षा दिकारी ही नहीं बलके यहां के साहिक समिक्षा दिकारी कंप्यूटर साहिक जो भी अधिकारी गड़ करमचारी जा सकते हैं और खास बात है कि यह सुविधा मात्य प्रदेश के सरुच्य संसा उत्तर प्रदेश सासन के अधिकारियों के नहीं प्राप्त है बलकि प्रदेश के जो भी अधिकारी गड़ करमचारी गड़ है यदि आउकास के दिनों वह अपने घर जाना चाहते हैं तो अवस इस समय कहां पर है और इसके साथ साथ कई अन्य पक्ष भी निर्धारित होते हैं लेकिन आपको या बताना है कि या अवकास आपको स्विक्रिती के उपरांथी मिलता है अर्था इस्टेशन लीप की सुविधा आप अपनी सीनियर ऑफीसर से लेकर ही आप बाहर जा सकते हैं और यदि आपके बिवाग में काम है कोई आवस्टे कारवाही आ जाती जिस पर ततकाल ही कारवाही किया जाना उचित है तो फिर आपको या आवकास नहीं मिलता अर्थात आवकास के दिनों में भी आप आवकास का उभोग नहीं करते हैं बलकि प्रदेश के हितों के समवर् अर्थात कि यदि आपके बिभाग में कोई कोट केस आ गया या कोई इस प्रकार के महत्वपूर कारह आ गया कि आपको करना ही होगा और उसके बिना काम नहीं चरेगा तो फिर आपको प्रतीक दसा में इस्टेशन लीव ऐसी इस्टीव नहीं मिलता है तो यह दूसरी तरफ जब विधान सभा और विधान परिशद का जब सत्र आरम होता है तो उस दोरान भी इस्टेशन लीव की सुविधा या आवकास साउत्तर प्रदेश सासन की सरुच प्रात्मिक कारियों में विधान सभा विधान परिशद की सत्र को लिया जाता है तो इन सभी मद्दे को देखते हुए और कास की दिनों में इस्टेशन लीव आदी सुविधा नहीं मिलती है लेकिन अन्ने परिश्दितियों में सामाने परिस्तितियों में आप सनीवार रभिवार को अपने घर अपने गाउं जा सकते हैं इस टेशन लीप की सुविधा लेकर तो साथियों आज आपने जाना कि आवकास के दिनों में किस प्रकार से आप अपनी गाउं अपनी घर जा सकते हैं और इसके संबन्य मैंने आपको बताय कि इसके लिए आपको एक छोटी सी अपचारिकता स्टेशन लीप लेनी की होती है इसके बाद आप आपना उब्हों कर सकते हैं इसी महत पोर्ड जानकारी और सूचना के साथ मैं सीमा गुपता आप सभी से विज़ा लेती हूं नमस्कार